दोस्तों MIUI 10 & MIUI 11 Special Theme वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और यहां पर मैं लेकर आया हूँ आपके लिए MIUI 11 Supported Fluid Dual V11 Theme सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल अपतार चैनल को और बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिल सके मेरी वीडियो के अपडेट सबसे पहले यह थीम आती है एक Red and Black Color के Abstract Wallpaper के साथ में तो यह इस थीम को काफी मज़ेदार बना जेता है और यहां पर Clock Widget आप देख सकते हैं साथ में इसमें जो आइकन्स दिये गए हैं वो भी काफी स्पेसल हैं तो यहां से आप देख सकते हैं आइकन्स भी आपको यह राउंड कॉर्णर से टाइप के मिल जाते हैं यहां Notification Panel Status War में completely change हो जाता है तो यहां पर यह लुक भी काफी अच्छा लगेगा आपको और अगर आप इस थीम को डाउनलोड करना चाहते हैं तो MI Theme Store पर जाकर आपको सर्च करना होगा Fluid Dual V11 ऐसा सर्च करने पर यह थीम आपको मिल जाएगी वैसे इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं अब यहां से आपको क्या है डाउनलोड किया और एपलाई कर लेना है इस तरह का आपको लुक दिखेगा अपने मोबाइल में तो यहां डायल पैड और मैसेजिंग में वी आपको वैसे तो वाइड वैग्राउंड मिलता है पर यहां पर अगर आप डार्क मोड को एनेवल क लेते हैं तो यह थीम काफी मज़िदार हो जाते हैं और थीम में क्या होता है कि आप डार्क मोड को नेवल करते हैं तो यह जो क्विक सेटिंग के टॉगल है वो चैंज हो जाते है डिफॉल्ट हो जाते है पर यहां में डार्क मोड सपोर्ट है इस तीम में तो यहां डार्क black color में abstract wallpaper मिल जाता है बड़ी सी clock visit मिल जाती है right side में camera option मिल जाता है और swipe up करने पर आप unlock कर पाएंगे ऐसे amazing theme वीडियोज देखने के लिए आप इस वीडियो के end screen से और भी मेरे वीडियोज देख सकते हैं तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही और उमिर करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को like कर दीजे share कर दीजे और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी subscribe कर लीजे क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियोज लेके आता रहता हूँ So take care friends, मैं मिलता हूँ अपने next video में